हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास सेवन्थ जिसका सब्जेक्ट है हमारे पास मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट नंबर 11 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 3 November 2020। आज की वर्कशीट का टॉपिक है हमारे पास कंपेयरिंग क्वांटिटीज। आज हम क्वांटिटीज को कंपेयर करना सीखेंगे, ठीक है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर स्ट्रॉबेरी है एक ये और एक एप्पल है, दोनों की यूनिट मुझे ग्राम में दे रखी है। उसी तरीके से यहाँ है स्पीड ऑफ साइकिल और स्पीड ऑफ कार, और दोनों की यूनिट मुझे किलोग्राम, किलोमीटर पर आवर और किलोमीटर पर आवर में ही दे रखी है, ठीक है ना। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मैं आपको ये वर्कशीट रीड करने से पहले एक बार बताना चाहूँगी। देखो, जब भी आप कोई भी क्वांटिटीज़ के बीच में कंपैरिजन करते हैं तो उनकी जो यूनिट होती है वो हमेशा सेम होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ आप देख रहे हो ग्राम है, यहाँ भी ग्राम है, बिल्कुल आप इजीली इन्हें कंपेयर कर सकते हो, ठीक है ना। कौन ज़्यादा है, एप्पल का वेट ज़्यादा है, है ना, ये 20 ग्राम है, ये 200 ग्राम है, तो आप कंपेयर कर पा रहे हो, ठीक है। अब अगर मैं इसको ग्राम की जगह किलोग्राम कर दूं यहाँ पर, तो अब आप देखो यूनिट अलग हो गई, ठीक है, यहाँ ग्राम था, यहाँ किलोग्राम, तो अब आप डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते हो, आपको पहले ये यूनिट चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ स्पीड ऑफ द साइकिल और स्पीड ऑफ द कार है, किसकी स्पीड ज़्यादा है, तो आप कहोगे कार की ज़्यादा है, क्योंकि दोनों की यूनिट सेम है, तो आपने डायरेक्ट बता दिया। तो कंपेयरिंग क्वांटिटीज में हमेशा यूनिट हमारे पास सेम होनी चाहिए। अगर यूनिट सेम नहीं है तो हम उसको सेम करेंगे पहले, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। In our day to day life we generally compare two quantities. Doing so we can find how many times one quantity is of other और what part of one quantity is of other. कह रहा है जनरली हम क्या करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में कंपेयर करते हैं दो क्वांटिटीज को। ऐसा करने से हम ये देखते हैं कि जो पहली क्वांटिटी है वो दूसरे की कितनी गुना है, कितनी ज़्यादा है उससे, या फिर वो उसका कितना पार्ट है वो देखते हैं। लेकिन कंपेयर करने के लिए कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, तो हम क्या करते हैं उसके लिए रेशियो का यूज़ करते हैं कंपेयर करने के लिए। तो we use ratio to compare quantities and when we compare two quantities the unit must be same. यही चीज़ हम हमने की थी कि उनके यूनिट सेम होनी चाहिए, तभी हम कंपेयर कर सकते हैं। अब आती है बात यहाँ रेशो, ये क्या चीज़ है। देखो रेशो का ये बहुत आसान सा सिंबल है, ऐसे बनता है रेशो, ये बना के भी रखा है आपका यहाँ पर, ठीक है। Ratio does not contain any unit, इसके आगे ना कभी मीटर आता, ना कभी सेंटीमीटर, ना किलोग्राम, कुछ भी नहीं आता, सिर्फ एक छोटा सा सिंबल है रेशो का, ठीक है। अब ये रेशो है क्या, अभी जब आगे क्वेश्चंस आएंगे हम उसमें इसको और अच्छे से समझेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर लिखा है equivalent ratios. Different ratios can be compared by converting them into like fractions. If two fractions are equal we can we say the ratios are equivalent. कह रहा है इक्विवेलेंट रेशियोज होती क्या है। देखो कई सारी रेशियोज होती है जिनको हम कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन हम कंपेयर तभी कर सकते हैं जब हम उनको लाइक फ्रैक्शंस में कन्वर्ट कर लें, मतलब वो एक जैसे होने चाहिए। अगर लाइक फ्रैक्शंस बन गए, वो दो फ्रैक्शन बिल्कुल सेम है, जैसे मैं बोलूँ वन बाई टू और वन बाई टू, दोनों फ्रैक्शन सेम है, तो इसका मतलब इनकी जो रेशियो है वो भी क्या है, इक्विवेलेंट है, सेम नहीं इक्विवेलेंट है, तो we say the ratio are equivalent, ठीक है। चलिए आगे करते हैं।
अभी आपकी वर्कशीट का ही पार्ट है जिसमें आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है और कुछ यूनिट्स दे रखी है, ठीक है ना। उसके बाद वाला भी मैं आपको आगे का वर्कशीट का पार्ट पहले दिखा देती हूँ। उसके बाद दो क्वेश्चन है यहाँ पर, वन और टू, और लेट्स प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए पहले हम ये समझते हैं फिर वो करेंगे। एग्जाम्पल है आपके पास यहाँ पर ratio of three kilometre to three hundred metre. कह रहा है रेशो बतानी है किस किस की, थ्री किलोमीटर, और इसको किसके साथ बतानी है, थ्री हंड्रेड मीटर के साथ। तो अभी तो हम पीछे वाली स्लाइड पे करके आए हैं कि यूनिट सेम होनी चाहिए, पर यहाँ तो मेरी यूनिट सेम नहीं दिख रही मुझे, एक किलोमीटर में और एक मीटर में। तो अभी क्या करूँ, आप चेंज कर दो किसी भी एक को, तो मैं किलोमीटर को कर देती हूँ। तो वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं, है ना। तो फिर थ्री किलोमीटर में कितने होंगे, थ्री इंटू थाउजेंड, इसका मतलब थ्री थाउजेंड मीटर हो गए, ठीक है। तो अब मैं क्या करती हूँ, इस थ्री किलोमीटर की जगह ना थ्री थाउजेंड मीटर लिख देती हूँ, ठीक है, रेशो थ्री हंड्रेड मीटर। आप देखो दोनों हो गए सेम, बिल्कुल हो गए। तो अब इसको बिना रेशो के, बिना यूनिट के लिखो, क्योंकि रेशो जब भी हम निकालते हैं बिना यूनिट के निकालते हैं, ठीक है। तो दो जीरो से ये वाली दो जीरो कट हो गई, ये मैं आपको समझाने के लिए कट कर रही हूँ। और ये थ्री वन जा और थ्री टेन जा थर्टी, इसका मतलब टेन रेशो वन आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। बिना रेशो के ही निकालना है, ठीक है। चलिए अब ना यहाँ पर आपको कुछ दे रखा है, जैसे वन रुपी में कितने पैसे होते हैं, वन डे में कितने आवर्स होते हैं, वन आवर में कितने मिनट होते हैं, वन किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं, वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, वन लीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं और वन डजन में कितनी यूनिट होती है। ये सब दे रखा है। ये सब आपको बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए और याद होना चाहिए। वैसे तो याद की कोई बात नहीं है, ये सब जो है आपको समझ आना चाहिए। आपको पता है वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, वन रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं, वन आवर में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट होते हैं, है ना। तो ये आपको सब अच्छे से आने चाहिए, ठीक है। इसी के ऊपर बेस्ड हमारे पास आगे के क्वेश्चन हैं। चलिए अब वो देखते हैं। अब है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन हमको दिया हुआ है, सॉल्व है हमारे पास। In a computer lab there are three computer for every six student. कह रहा है एक कंप्यूटर लैब है जिसमें तीन कंप्यूटर हैं, ठीक है, फॉर एवरी सिक्स स्टूडेंट, छह बच्चों के लिए तीन कंप्यूटर हैं। तो ये तो ऐसे ही पता चल रहा है कि एक बच्चे के लिए, मतलब दो बच्चों के लिए एक कंप्यूटर है, है ना। आपसे कह रहा है how many computer will be needed for twenty four students. तो बताओ फिर ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स के लिए कितना कंप्यूटर कितने चाहिए? जब छह बच्चों के लिए आपको तीन कंप्यूटर चाहिए तो ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स के लिए कितने चाहिए, ठीक है। तो कैसे किया देखो, number of computer for six student ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूँ वन स्टूडेंट का, तो number of computer for one student, आप इसको इससे डिवाइड कर दो, थ्री बाय सिक्स हो गया, ठीक है ना। मुझे कितने बच्चों के लिए चाहिए, मुझे तो ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स के लिए चाहिए, तो number of computers for twenty four students, तो वन का है, अब बड़े से छोटे से बड़े पे जाना है तो मल्टीप्लाई होगा, तो ये कितना आ गया आपके पास, ये आ गया आपके पास three by six into twenty four.
सिक्स से इसको कट किया फोर, और यहाँ पर थ्री इंटू फोर कितना आ गया? ट्वेल्व। इसका मतलब ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स के लिए ट्वेल्व कंप्यूटर चाहिए। वैसे भी हमें ये देख के पता चला था सिक्स स्टूडेंट है, थ्री कंप्यूटर है, आधा, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर के लिए कितना होगा? ट्वेल्व होगा, लेकिन सॉल्व तो करना पड़ेगा, डायरेक्ट आंसर नहीं लिख सकते, तो ये आपका उसका सोल्यूशन है, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू। इसमें कह रहा है पॉपुलेशन ऑफ राजस्थान कितनी दे रखी है? Five seventy lakhs and population of UP. देखो दो जगह की पॉपुलेशन आपको दे रखी है, ठीक है ना, दो स्टेट की, राजस्थान और यूपी की, दोनों की दे रखी है। आपसे कह रहा है एरिया ऑफ राजस्थान, राजस्थान का एरिया कितना है? थ्री लाख स्क्वायर किलोमीटर है, और यूपी का एरिया कितना है? टू लाख स्क्वायर किलोमीटर है। तो एरिया है और तो पॉपुलेशन, दोनों चीज की इंफॉर्मेशन हमारे पास है। आपसे वो कह रहा है कि फर्स्ट पार्ट में आप ये बताओ how many people are there per kilometre square in both this state. बताओ कितने लोग होंगे पर किलोमीटर के हिसाब से, कितने लोग होंगे? टोटल पॉपुलेशन नहीं पूछ रहा, वो तो आपको दे ही रखी है, पर किलोमीटर में पूछ रहा है कि कितने लोग होंगे दोनों स्टेट में, ठीक है। तो इन्होंने हमारे को एक तो बता रखा है, मैं यहाँ फिर भी ये सॉल्यूशन पूरा करती हूँ, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, तो population in three lakh kilometre square area of Rajasthan, कितनी पॉपुलेशन है राजस्थान की, मुझको गिवन है, वो मुझे गिवन है फाइव सेवेंटी लाख, ठीक है। तो फिर नंबर ऑफ पीपल कितने होंगे, तो number of people per kilometre square, तो एक किलोमीटर के निकालने हैं ना मुझे, ये थ्री लाख के दे रखे हैं, तो इसको मैं डिवाइड कर देती हूँ, तो मेरे पास पर किलोमीटर के आ गए वन नाइन्टी लाख। तो चलो राजस्थान का तो मेरा निकल गया। उसी तरीके से मैं क्या करती हूँ, अब यूपी का निकाल लेती हूँ। आपको यहाँ पूरा नहीं दे रखा है, वो आपको खुद से निकालना है, ठीक है। तो अब यहाँ लिख देते हैं, चलो सेम स्टेटमेंट लिखेंगे। पॉपुलेशन इन यूपी का कितना एरिया था, two lakh, two lakh kilometre square area of UP, ठीक है ना। कितनी पॉपुलेशन थी, वन सिक्स सिक्स जीरो लाख, ठीक है। तो इसका मतलब नंबर ऑफ पीपल यहाँ पर कितने लोग होंगे पर किलोमीटर स्क्वायर में, तो वन सिक्स सिक्स जीरो को क्या करूं मैं, टू से डिवाइड कर दूंगी, ठीक है ना। अब जब मैं इसको टू से डिवाइड करूंगी तो मेरा आंसर आएगा यहाँ पर एट थर्टी लाख। चलो फर्स्ट पार्ट तो मुझे मिल गया, नंबर ऑफ पीपल ही बताने थे मुझे, दोनों के आ गए। सेकंड पार्ट में कह रहा है which state is less populated, बताओ किस स्टेट की पॉपुलेशन कम है फिर, तो किसका कम है, राजस्थान का, ठीक है ना। तो सेकंड पार्ट में हम यहाँ लिख देंगे Rajasthan is less populated. ठीक है, तो ये रहे आपके दोनों के वो सॉल्यूशन जो आपको यहाँ नहीं दिए हुए थे, ठीक है ना। चलिए अब आती है बात लेट लेट्स प्रैक्टिस। तो चलो देखते हैं ये कैसे करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन तो बहुत आसान है, आपको रेशो निकालनी है। एक चीज याद होनी चाहिए, रेशो में यूनिट सेम होनी चाहिए, है ना। तो चलो यहाँ देखते हैं। आपसे कह रहा है फाइव रुपीज टू फिफ्टी पैसा, यूनिट सेम नहीं है, नहीं है ना, ये रुपी में है, ये पैसे में, चेंज करना पड़ेगा। चलो वन रुपी में हंड्रेड पैसे होते हैं। अभी हम पीछे वो टेबल करके आए ना जिसमें हमारे को यूनिट्स दी हुई थी, तो फाइव रुपी में कितने होंगे, फाइव इंटू हंड्रेड कर देती हूँ, इसका मतलब फाइव हंड्रेड पैसे, ठीक है ना, फाइव हंड्रेड पैसे हो गए। अब मैं रेशियो निकाल सकती हूँ, अब किस किस की निकालनी पड़ेगी, तो फाइव हंड्रेड पैसे रेशो फिफ्टी पैसे। अब मैंने फाइव रुपी की जगह ना फाइव हंड्रेड पैसे लिख दिए हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम रेशो निकाल लेते हैं यहाँ पर। तो यूनिट हटानी पड़ेगी, यूनिट हटा दी मैंने, ठीक है। जीरो से ये जीरो कट हो गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव टेन जा फिफ्टी, आपका आंसर आ गया टेन रेशो वन, ठीक है। सेकेंड पार्ट यहाँ देखते हैं। आपसे कह रहा है fifteen K G to two one zero gram, फिर आपके यहाँ यूनिट सेम नहीं है, तो केजी को ग्राम में कर लेते हैं, आसानी से हो जाएगा। वन के जी में थाउजेंड ग्राम होते हैं, तो फिर फिफ्टीन के जी में कितने होंगे, फिफ्टीन इंटू में थाउजेंड, ठीक है ना, इसका मतलब फिफ्टीन थाउजेंड ग्राम। तो चलो अब रेशियो देखते हैं हम। अब फिफ्टीन के जी की जगह मैं फिफ्टीन थाउजेंड ग्राम लिख सकती हूँ, रेशो टू वन जीरो ग्राम, ठीक है। रेशो निकालेंगे तो यूनिट हटा देते हैं, इस जीरो से ये जीरो कट कर दी, ये दोनों नंबर सेवन से कट हो रहे हैं, तो सेवन से कैसे कट, सॉरी सेवन से कह रही हूँ, थ्री से कट हो रहे हैं, तो ट्वेंटी वन थ्री की टेबल में सेवन पे आता है और फिफ्टीन आता है फाइव पे, आगे की दो जीरो ऐसे ही रहने देते हैं, नहीं तो आप ऐसे डिवाइड भी कर सकते हो, तो भी यही आने वाला है फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया। अभी और आगे कट नहीं हो रहे ना तो इनको यहीं छोड़ देंगे, अगर ये आगे कट होते ना तो वो भी करना पड़ता हमें, ठीक है ना। चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं इसका। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का ही है, आपको कह रहा है nine metre to twenty seven centimetre, फिर यहाँ पर यूनिट सेम नहीं है तो यूनिट सेम करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो कैसे सेम करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हम one metre is equal to hundred centimetre, ठीक है ना। तो नाइन मीटर को कैसे करेंगे, तो नाइन इंटू हंड्रेड, तो नाइन हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब रेशो निकालें, तो देखो रेशो कैसे निकालेंगे, 900 सेंटीमीटर, अब मैंने 9 मीटर की जगह 900 सेंटीमीटर कर दिया, रेशो 27 सेंटीमीटर। अब रेशो निकालनी है तो यूनिट हटानी पड़ेगी, तो यूनिट हटा दी। दोनों कट हो रहे हैं 9 की टेबल से, ये 100 पे, ठीक है, और ये 3 पे, 9 3 जा 27 और 100 आ गया यहाँ पर, जब मैंने 9 को 900 से डिवाइड किया तो, ठीक है, 900 को 9 से किया तो, तो ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 का फोर्थ पार्ट यहाँ करते हैं, लेट्स प्रैक्टिस का, ठीक है। देखो आपको दिया यहाँ पर 30 डेज टू 36 आवर्स, यही दिया हुआ है, ठीक है। फिर वही डेज को आवर्स में कन्वर्ट कर लेती हूँ मैं, तो वन डे में 24 आवर्स होते हैं, ठीक है ना। तो फिर 30 डेज में कितने होंगे, 30 को मैं 24 से मल्टीप्लाई कर देती हूँ, ठीक है, तो वो आ गया मेरा 720 आवर्स, ठीक है ना। तो चलो अब रेशो कैसे निकालेंगे, तो 720 आवर्स 30 डेज की जगह लिखा, रेशो 36 आवर्स तो पहले ही था। अब रेशो निकालने के लिए यूनिट हटा देते हैं, ठीक है। अब इसको किससे काटें, डायरेक्ट कट रहा है, 36 वन जा 36 और 36 की टेबल में 720 आता है 20 पे, तो ये आपका आंसर आ गया। बस एक चीज याद रखनी है कि रेशो में क्या करना है आपको, यूनिट सेम होनी चाहिए। उसके बाद जो ये रेशो आ जाती है आप इन्हें ऐसे भी कट कर सकते हो, 1 और यहाँ पर आ गया 20। अब लिख दो 20 रेशो 1, कोई से भी रेशो ऐसे भी कर सकते हो आप अपॉन में लिख के, ठीक है। और डायरेक्ट आपको पता चल रहा है तो डायरेक्ट भी कट कर सकते हो, जैसे यहाँ पता चल रहा है दोनों नंबर 9 की टेबल में आते हैं, 27 भी आता है और 900 भी आते हैं, तो मैंने दोनों लिख दिया, ठीक है ना। नहीं तो आप इसको ऐसे कर देते, आप कट कर लेते, ठीक है। चलिए question number two, question number 2 आसान सा है, हम यही देखते हैं। कह रहे हैं can you give any other example where you use proportion in our daily life. कह रहा है कोई और एग्जाम्पल आप दे सकते हो अपनी डेली लाइफ का जिसमें आप ये प्रपोर्शन रेशो को यूज करते हो। तो बिल्कुल हम कब करते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल है वैसे तो, मैं आपको एक दे देती हूँ यहाँ पर, जैसे at the time of cooking, cooking के टाइम पे हम यूज करते हैं ना, जैसे कुछ चीज़ बना रहे हैं तो हम देखते हैं कि शुगर कितनी क्वांटिटी में डालें, ठीक है, मिल्क कितनी क्वांटिटी में डालें, किस कुछ भी चीज़ बनाने के लिए, अगर चाय बना रहे हैं तो उसमें भी हम ये चीज़ देखते हैं कि शुगर अगर हमने कितनी डालनी है, या फिर आप ये ले लो चाय पत्ती जो होती है वो कितनी डालेंगे, 2 चम्मच पानी, एक, एक कप पानी है तो उसके साथ हमने 2 चम्मच चीनी डालनी है, है ना। तो ये क्या है, प्रपोर्शन ही तो है।
आपने यही तो देखा कि कितना पानी लिया तो उस हिसाब से आपने चीनी ली, ली नहीं ली, तो वो at the time of cooking और भी सब चीज़ों में चाहिए। जो भी इंग्रेडिएंट्स आप डालते हो कुकिंग के टाइम पे, वो आप क्या करते हो, ये देख के तो डालते हो कि कितनी क्वांटिटी में बना रहे हो, क्या चीज़ डालिए तो उसके बेसिस पे दूसरी चीज़ कितनी डलेगी, ठीक है ना। तो एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ दे दिया at the time of cooking, आप इसमें कोई भी एग्जाम्पल लिख सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कुकिंग का लिख दिया। चलिए इसी के साथ हमारी वर्कशीट नंबर 11 कंप्लीट होती है। अब जो वर्कशीट नंबर 12 है वो हम क्या करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.